सो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं second topic, second type of SEO, that is known as off page SEO। Off page SEO होता क्या है पहले मैं ये समझते हैं। हमने रिसेंट क्लासेस में देखा था On Page SEO मतलब हर वो चेंजेस जो हम हमारी वेबसाइट के अंदर कर रहे हैं, मतलब हर वो इंप्रूवमेंट जो हम हमारी वेबसाइट के अंदर कर रहे हैं। अब बात करते हैं ऑफ पेज। ये जो वर्ड ऑफ पेज है ये आपको एक चीज़ इंडिकेट कर रहा है कि आपके जितने भी सारे चेंजेस होंगे वो कहाँ पर होंगे। It will be apart from website, मतलब हमें कोई भी चीज़ वेबसाइट के अंदर नहीं करनी है, लेकिन it will be for your website। करनी हमारी वेबसाइट के लिए ही है, लेकिन हम अब वेबसाइट के अंदर जाकर नहीं करेंगे, हम वेबसाइट के लिए बाहर जाकर अपने पर्टिकुलर SEO को स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, तो आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी, it will be apart from your website। हमें वेबसाइट के WP admin में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम वेबसाइट को बिल्कुल टच भी नहीं करेंगे, लेकिन हमारी वेबसाइट एग्जिस्ट करनी चाहिए और ऑन पेज होने के बाद ही ऑफ पेज हो सकता है। अगर आपकी वेबसाइट नहीं बनी हुई, आपका On Page SEO नहीं हो रखा है, तो Off Page SEO करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब इसमें सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं उसको हम बोलते हैं link building. क्या बोलते हैं? Link building. Link building simple सा मेथड आपको एक्सप्लेन करता है। link building दो चीज़ें बोलता है कि आप अपनी वेबसाइट जो Off Page SEO में लेकर आ रहे हो, आपकी वेबसाइट की जो प्रेजेंस है, गुडविल है, वो अभी अच्छी नहीं है। गुडविल कैसे अच्छी नहीं है? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ मेरी वेबसाइट की गुडविल है, गुडविल मतलब आपकी वेबसाइट लोगों की नज़रों में कैसी है, राइट। वो मेरी वेबसाइट अभी अच्छी नहीं है क्योंकि अभी इनिशियली मेरी वेबसाइट सिर्फ स्टार्ट ही हुई है, और अगर कोई भी वेबसाइट जब स्टार्ट होती है तो उसकी गुडविल इतनी अच्छी नहीं होती है। वहाँ पर रोल आता है Off Page SEO का। Off Page SEO हमें सिंपल सा मेथड समझाता है कि आपको अपनी वेबसाइट की ना फ्रेगनेंस फैलानी है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ, मुझे अपनी वेबसाइट के बारे में ओवर the web हर जगह पर डिस्कशन करनी है। इससे क्या होगा, डिस्कशन करने से मैं करूँगा लिंक बिल्ड। लिंक बिल्ड समझते हो आप? फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक वेबसाइट है, ठीक है, जिस वेबसाइट का मैं क्या कर रहा हूँ, URL mention करूँगा। मैं अपनी वेबसाइट का URL mention करूँगा। मेरी वेबसाइट का URL है, फॉर एग्जाम्पल हम जिस वेबसाइट को लेकर चल रहे हैं रंगरेज the origin. तो जब भी आप URL की बात करें तो वो रंगरेज the origin होता है, RANG रंग, REZ raise THEORIGIN, rangreztheorigin.com। ये हमारा एक URL है जो हम इनिशियली ऑन पेज से स्टार्ट कर चुके हैं और ऑफ पेज तक आ चुके हैं। मैं चाहता हूं कि मैं डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में इस पर्टिकुलर URL को छोड़ कर आऊँ ताकि कोई इस URL पर जब क्लिक करे तो मेरी वेबसाइट पर पहुंच जाए, राइट। मतलब कि मुझे क्या करना है, कुछ ऐसी बैकलिंक सबमिशन साइट्स पर जाना है जहां पर मैं अपनी वेबसाइट का लिंक छोड़ूंगा और उससे क्या होगा, मेरे पास ट्रैफिक आएगा।
अब क्वेश्चन आता है कि सर हम कौन सी पर्टिकुलर साइट्स पर अपना लिंक छोड़ सकते हैं। उन साइट्स का नाम होता है बैकलिंक सबमिशन साइट्स। उन साइट्स का नाम होता है बैकलिंक सबमिशन साइट्स। तो मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ कि बैकलिंक सबमिशन साइट्स कौन कौन सी होती है। अच्छा, हमें कैसे पता चलेगा सर कौन सी बैकलिंक सबमिशन साइट है? हमारे पास लिस्ट होती है गूगल पर भी, तो आप बैकलिंक सबमिशन साइट्स पर अपना लिंक सबमिट करोगे। सबमिट क्यों करना है लिंक? क्योंकि देखो हमारा जो क्रॉलर है ना, मैंने आपको बताया था हमारे पास एक क्रॉलर है। ये जो क्रॉलर है इसको आपकी वेबसाइट अच्छी तो लग रही है, आपने अंदर से बहुत अच्छी बना रखी है, लेकिन अगर इसको आपकी वेबसाइट की पब्लिसिटी नहीं मिलेगी ना, तो ये क्या करेगा, ये कहेगा कि यार ठीक है वेबसाइट तो अच्छी बना रखी है, लेकिन मैंने ऐसी WW world wide web पर कहीं पर भी इस वेबसाइट का नाम नहीं देखा, किसी और थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पर मैंने ये नहीं सुना कि लोग इस वेबसाइट के बारे में डिस्कशन कर रहे हो। अगर किसी भी पर्टिकुलर चीज़ की रिकमेंडेशन दी जाती है तो पर्सन का ट्रस्ट उस पर बढ़ जाता है। सिंपल सा एग्जाम्पल, अगर क्लास में ग्रुप ऑफ 5 स्टूडेंट्स है और उसमें से एक स्टूडेंट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, मैंने क्या करा, सीधा एक टॉप कंपनी में HR से बात करी कि ये पर्सन जो है अच्छे से पढ़ाई कर रहा है और अच्छे से इसने प्रैक्टिकल एक्सपोजर लेके टास्क कंप्लीट करा है, आप इसको बेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ दो। तो होगा क्या, उस पर्सन की वैल्यू, जो स्टूडेंट की जो वैल्यू, जिस स्टूडेंट के लिए मैं बोल रहा हूँ, सामने वाले HR के दिमाग में उस पर्सन की वैल्यू बढ़ जाएगी क्योंकि मैंने उसको रिकमेंड करा है, राइट। अब मेरी रिकमेंडेशन क्यों मानी जाएगी? क्योंकि मार्केट में मेरी रिकमेंडेशन का मतलब है, अगर मैं SEO terms में बात करूँ, मेरा अथॉरिटी स्कोर अच्छा है। अथॉरिटी स्कोर क्या होता है? अथॉरिटी स्कोर एक स्कोर होता है जो गूगल हमें देता है out of 100, right. Out of 100 हमें क्या मिलता है? एक स्कोर मिलता है। अब उस आउट ऑफ 100 के आगे फॉर एग्जाम्पल किसी का स्कोर वो 30 आउट ऑफ 100 हो सकता है, ठीक है, किसी का स्कोर वो 41 आउट ऑफ 100 हो सकता है, किसी का स्कोर वो 98 आउट ऑफ 100 हो सकता है, राइट। तो इन तीनों में से आप देख सकते हो कि अगर मैं बात करूँ सबसे बेस्ट स्कोर की तो वो क्या है, 98 आउट ऑफ 100, राइट। क्यों? क्योंकि भैया इसको तो गूगल ने 98 दे रखा है, लेकिन क्या गूगल ऐसी 98 दे देता है? नहीं, गूगल चेकआउट करता है कि आपकी वेबसाइट की मार्केट में बातचीत कितनी हो रही है और कौन कौन सी वेबसाइट्स हैं जो आपकी वेबसाइट्स की तरफ पॉइंटिंग कर रही हैं। कैसे पॉइंटिंग कर रही है, मतलब उन्होंने कोई आर्टिकल लिख रखा है, उस आर्टिकल के बीच में आपने एक लिंक लगा रखा है, उस पर कोई क्लिक कर रहा है तो आपकी वेबसाइट पर पहुंच रहा है, राइट। सेकंड, आपने किसी क्वेश्चन आंसर्स इवेंट में डिस्कशन किया है और आपने क्वेश्चन आंसर्स में किसी पर्टिकुलर कस्टमर ने आपके ब्रांड के बारे में लिखा है और आपकी वेबसाइट को मेंशन करा है। अब क्वेश्चन आता है कि जब इनिशियल स्टेज होती है Off Page SEO की, तो हमें बैकलिंक क्रिएट करने होते हैं। बैकलिंक क्रिएट करना मतलब हम हमारी वेबसाइट का लिंक छोड़ेंगे, ये हमारा मेजर मकसद रहेगा। हमारा मेन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? To leave our website URL। अब हमारी वेबसाइट का URL for example Rangrez the origin है, तो मेरे को वेबसाइट को छोड़ने के लिए ऐसा नहीं कि मैं किसी की भी वेबसाइट पे छोड़ दूंगा। फॉर एग्जाम्पल किसी की वेबसाइट है फैशन से रिलेटेड और दूसरे की वेबसाइट है क्लोथिंग से रिलेटेड, तो ये दोनों आपस में लिंक नहीं छोड़ सकते। मुझे लिंक छोड़ना है तो मैं लिंक छोड़ूंगा एक special type of category websites को, जिनको हम बोलते हैं क्या, बैकलिंक सबमिशन साइट। सर ये कौन कौन सी साइट्स होती है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ यहाँ पर, तब आपको समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल Quora.com, Quora.com क्या है, एक बैकलिंक सबमिशन साइट है। कैसे पता चला? क्योंकि कोरा पर लोग क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन एंड आंसर सेंड कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर लोग क्वेश्चन एंड आंसर, कोई क्वेश्चन पूछता है तो उस पर 100% आंसर करते हैं, आप भी आंसर कर सकते हो। लेकिन लोगों का आंसर करने का मकसद सिर्फ आंसर करना नहीं होता है, लोगों का आंसर करने का मकसद होता है अपना बैकलिंक छोड़ना, अपनी वेबसाइट का लिंक छोड़ना उस आंसर के बीच में। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले हम क्या करते हैं, ओपन करते हैं google.com and यहाँ पर मैं गूगल पे ओपन कर लेता हूँ quora.com को भी, राइट। कोरा पर अकाउंट होना मैंडेटरी है। Account creation is a very simple process, आप चेकआउट कर सकते हैं, बहुत ईजी है। यहाँ पर मेरे पास एक इंटर्न का अकाउंट है जो आप देख सकते हो, रितिका मेहरा का। अब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने इसकी प्रोफाइल पे क्लिक करा एंड इस पर क्लिक करा। She is a freelancer जो कंटेंट राइटर है, हमारे लिए आंसर्स लिखती है, लेकिन ये बहुत स्मार्टली आंसर लिखती है क्योंकि कहीं ना कहीं मेंशन करती है स्किल सर्कल का बैकलिंक, राइट। अब यहाँ पर आप देखो इसने 30 आंसर्स कर रखे हैं, राइट। 30 आंसर्स कहाँ से लेकर आए, हमारी वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है चैट जीपीटी ने। आप आंसर्स जितने मर्जी लिखवा लो, चैट जीपीटी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आंसर्स लिखकर देगा। अब आप नीचे आओ, यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं अभी रैंडमली और आंसर्स को ओपन करता हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ। अब इस यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स आ रहे हैं, तो ये डाटा साइंस की बात कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल स्किल सर्कल एक इंस्टीट्यूट है। अब आप यहाँ पर देखो एक आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, which is the best institute to learn data science, data analytics and machine learning in Delhi NCR। Particular इस स्टूडेंट ने आंसर करा है, इमेज यूज करी है, आंसर लिखा है, हम सबको दिख रहा है, बट आप देख पा रहे हो एक ब्लू कलर का लिंक दिख रहा है। इस ब्लू कलर के लिंक पर अगर कोई क्लिक करता है, open link in new tab करता हूँ, तो मैं किस तरफ रीडायरेक्ट होता हूँ, स्किल सर्कल की वेबसाइट की तरफ रीडायरेक्ट होता हूँ, राइट। अब हमें क्या करना है, हमें भी कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करनी है ताकि हम क्रॉलर को बता सके कि भैया हमारी वेबसाइट की भी फ्रेगनेंस मार्केट में फैली हुई है। कहते हैं ना कि एक दुकान नहीं खुल जाए, अगर उस दुकान के बारे में आपको बताना है, अवेयरनेस क्रिएट करनी है, आप एड्स तो चला सकते हो, लेकिन SEO एक इनऑर्गेनिक तरीका नहीं है, ऑर्गेनिक तरीका है। मतलब कि हमें पैसा खर्च नहीं करना है, जहाँ पैसा खर्च नहीं करना है वहाँ मेहनत करनी पड़ेगी, राइट। तो हमें क्या करना है, जगह जगह जाकर वेबसाइट्स पर हमारी सबमिशंस करनी है, मतलब हमारे लिंक को छोड़ना है। यही गेम है पूरे ऑफ पेज का। अब Off Page SEO करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि हम जो बैकलिंक बनाते हैं वो कितने टाइप्स के बैकलिंक्स होते हैं। तो यहाँ पर मैं फटाफट से आपको दिखा देता हूँ। अगर हम बैकलिंक की बात करें तो टाइप्स ऑफ बैकलिंक दो तरीके के होते हैं, आप प्लीज़ ध्यान से समझना इसको, राइट। एक do follow backlink, मैं यहाँ पे बैकलिंक की लिख देता हूँ फॉर नो कंफ्यूजन, ठीक है। And second one is no follow backlink, right. अब do follow और नो फॉलो में हम फर्क समझते हैं, बहुत ध्यान से समझना। ये जो क्रॉलर है हमारा, ये जो क्रॉलर है ये कहता है अगर कोई भी बैकलिंक सबमिशन साइट, हम चेक कर सकते हैं कि वो do follow या नो फॉलो है। कोई भी बैकलिंक सबमिशन साइट अगर वो बताती है कि वो do follow है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर क्रॉलर क्या ले रहा है, गारंटी ले रहा है। क्या ले रहा है, गारंटी ले रहा है। यहाँ पर हमारा जो क्रॉलर है वो कह रहा है मैं गारंटी लेता हूँ कि ये वेबसाइट जो है अच्छी है, राइट। यहाँ पर आप लिख सकते हो गारंटी, ये जो वेबसाइट है ये अच्छी है, मतलब रिकमेंडेशन जा रही है, मैं रिकमेंड कर रहा हूँ दोबारा से कि क्रॉलर को कि भाई मेरी वेबसाइट को दोबारा क्रॉल करें। क्यों? मेरी वेबसाइट का लिंक एक थर्ड पार्टी वेबसाइट पर मिला है, मान लो quora.com पर मेरी वेबसाइट का लिंक मिला है, तो quora.com do follow या नो फॉलो ये हम चेक करेंगे with the help of tool. अगर वो do follow निकलती है तो इसका मतलब है कि quora.com खुद ये क्लेम कर रही है कि मेरी वेबसाइट में जितने भी लिंक्स आपको मिल रहे हैं ना, इनके लिए मैं रिकमेंड करती हूँ कि प्लीज़ क्रॉलर को बोल रही हूँ मैं कि दोबारा इस वेबसाइट पर जाओ और इनका स्कोर उठाओ। फॉर एग्जाम्पल हमारी वेबसाइट नई बिल्कुल न्यू बनी हुई है, तो हम ये कह सकते हैं, मानकर चलते हैं मेरी एक वेबसाइट है जो मैंने अभी रंगरेज the origin create करी है। अब रंगरेज the origin market में बिल्कुल न्यू वेबसाइट है, तो अगर मैं इसके अथॉरिटी स्कोर की बात करूँ तो अथॉरिटी स्कोर कितना होगा मेरा, 0 या फिर 1। तो मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ अथॉरिटी स्कोर, तो मेरा अथॉरिटी स्कोर क्या होगा, 0 या फिर ऑब्लिक 1 आउट ऑफ 100। मुझे इस स्कोर को बढ़ाना है, राइट। याद रखना अथॉरिटी स्कोर को DAPA भी बोला जाता है, domain authority and page authority. ये सिर्फ एक स्कोर है, कई वेबसाइट्स पे DAPA अलग दिखता है और कई वेबसाइट्स पे सिर्फ अथॉरिटी स्कोर बताया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है ये आउट ऑफ 100 होता है, चाहे डोमेन अथॉरिटी हो चाहे पेज अथॉरिटी हो, और सामने ऊपर अथॉरिटी स्कोर, इन दोनों को मिक्स कर कर अथॉरिटी स्कोर बोला जाता है। तो कुछ वेबसाइट्स DAPA अलग से दिखाती है, कुछ वेबसाइट सीधा अथॉरिटी स्कोर बताती है। तो आपको ये समझना है, चाहे DAPA लिखा हो चाहे अथॉरिटी स्कोर लिखा हो, ये एक ही स्कोर है which is out of 100। अब इनिशियली मेरी वेबसाइट पे स्कोर 0 और 1 होता है, राइट। मुझे मेरी वेबसाइट का स्कोर बढ़ाना है, बढ़ाऊंगा तब क्रॉलर तब बढ़ाएगा जब उसको रिकमेंडेशंस मिलेंगी। तो मैंने देखा कि do follow link में क्रॉलर को पर्टिकुलर वेबसाइट जिस पे हमने अपना लिंक सबमिट करा है वो गारंटी दे रहा है कि भैया इस वेबसाइट में जो तू तेरे को मेरी वेबसाइट में एक दूसरी वेबसाइट का जो लिंक मिल रहा है ना, इसका जिम्मेदार मैं हूँ, क्योंकि मैं ये जानता हूँ कि ये वेबसाइट अच्छी है। इसलिए क्रॉलर क्या करता है, जब क्रॉल करता है, कोरा भी तो एक वेबसाइट है, उसको भी तो क्रॉल करेगा, क्रॉल करते हुए उसको एक लिंक मिलता है, तो लिंक को पढ़ता है और वापस हमारी वेबसाइट पर पहुंच जाता है। तो ये कहता है कि यार इस वेबसाइट पर इस पर्टिकुलर वेबसाइट की बातचीत कैसे हो रही है, मतलब इस वेबसाइट में कुछ तो खास बात होगी, रिकमेंडेशन प्रोसेस। अब क्रॉलर क्या करेगा, हमारी वेबसाइट का DAPA कुछ इंक्रीज करेगा। याद रखना 0 to 1 है, कभी 2 कर जाएगा, फिर और वेबसाइट्स पे मिलेगा 3 4 कर जाएगा, फिर ऐसे करते करते हमारी वेबसाइट का DAPA score भी बढ़ जाएगा। लेकिन एक चीज़ हमेशा याद रखना, हम हमेशा अपने से ऊपर वाली वेबसाइट्स पर, मतलब बैकलिंक सबमिशन साइट्स पर, ऐसा नहीं कि किसी भी बैकलिंक सबमिशन साइट्स पर अपना लिंक छोड़ रहे हैं, उन बैकलिंक सबमिशन साइट्स पर स्कोर छोड़ेंगे, अपना लिंक छोड़ेंगे जिनका DAPA score हमसे अच्छा है। अब हमारी वेबसाइट है 1 पर और कोई वेबसाइट आपको मिली जिसका है DAPA 26, तो क्या हम उस पर लिंक छोड़ेंगे? बिल्कुल छोड़ेंगे, हम पीछे हैं। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल हमने खुद अटेन कर लिया 26 आउट ऑफ 100, तो भी हमारे पास, हम वेबसाइट चेक कर रहे हैं, बहुत सारी डिफरेंट वेबसाइट्स हैं इंटरनेट पर, मैंने एक वेबसाइट ओपन करी और एक टूल से चेक करी, मैं आपको चेक कर कर दिखाऊंगा, उसमें स्कोर लिखा हुआ आ रहा है 18, हमेशा याद रखना, हमें हमारी वेबसाइट्स को अपने से ऊपर पे सबमिट करना है, अपने पे बराबर भी नहीं और अपने से नीचे भी नहीं। अभी इनिशियल स्टेज है तो हमारे लिए मैटर नहीं करता है कि क्या स्कोर हो, हम 98 से लेके, मतलब हम 20 से लेके 98 तक के स्कोर्स की वेबसाइट पर सबमिट कर सकते हैं। अब ये तो हो गया do follow का सिस्टम कि यहाँ पर क्रॉलर गारंटी ले रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बोल सकता हूँ कि जो do follow backlink है ये किसके लिए है, क्रॉलर के लिए। क्रॉलर को इंडिकेट देने के लिए कि भैया यहाँ पर वेबसाइट जो है वो गारंटी ले रही है कि प्लीज़ आप इसको क्रॉल करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ crawler to crawl again, crawl again. अब बात करते हैं नो फॉलो। सर फिर नो फॉलो किस चीज़ के लिए? आपको पता चल रहा होगा वर्ड नो फॉलो खुद कह रहा है कि भैया मैं कोई गारंटी नहीं ले रहा हूँ। क्रॉलर भाई तू आ मेरी वेबसाइट पर, तेरे को मेरी वेबसाइट पर भतेरे लिंक मिलेंगे, लेकिन मैं इनमें से किसी एक लिंक की भी गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि वो वेबसाइट अच्छी है या बेकार है। तो इसको आ अपने आप रीड कर, अगर तेरे को लगता है कि वो वेबसाइट अच्छी है तो बढ़ा, नहीं तो मत बढ़ा, but I am not taking a guarantee. मतलब मैं इस पर्टिकुलर चीज़ की गारंटी नहीं ले रहा हूँ कि मेरी वेबसाइट है, अगर मैं Quora.com की वेबसाइट मैंने खरीद रखी है तो मेरी वेबसाइट पर जो भी लिंक आ रहे हैं, अगर मैं नो फॉलो कैटेगरी में रहता हूँ तो मेरी वेबसाइट पर चाहे लोग 100 लिंक छोड़े, मैं क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि 100 के 100 लिंक अच्छे होंगे, मुझे नहीं पता, मैंने चेक नहीं करे हैं, राइट। तो नो फॉलो का सिस्टम है। फिर सर नो फॉलो बनाते ही क्यों है? नो फॉलो बेसिकली बनता है सिर्फ और सिर्फ ट्रैफिक इंक्रीज करने के लिए, मतलब कि ऑडियंस इंक्रीज करने के लिए। कोई भी पर्टिकुलर वेबसाइट जिस पे आपका लिंक छूटा हुआ है और वो नो फॉलो वेबसाइट है, मतलब no follow backlink submission site है, तो इसका मतलब है कि वो क्रॉलर के लिए तो नहीं बनी हुई, वो बनी हुई है ऑडियंस के लिए। फॉर एग्जांपल ऑडियंस एक आर्टिकल पढ़ रही है और आर्टिकल पढ़ते पढ़ते उसको दिखा कि ये आर्टिकल अच्छा लिखा हुआ है, अच्छा ये कोर्स कौन करवाता है या प्रोडक्ट कौन बिकता है बेचता है, तो उस पर क्लिक करके वो वहाँ पहुँच गया। बस इतना सा काम है नो फॉलो का। क्रॉलर के लिए क्या है? Do follow. मतलब हमारा फोकस किस पे होना चाहिए? अभी हमारी वेबसाइट की ऑनलाइन प्रेजेंस को हमें अच्छा करना है, तो हमारा फोकस किस पे होना चाहिए? Do follow backlinks पे। तो यहाँ पर एक रेशो आ जाती है जो हमें बनानी है, हमें हमेशा याद रखनी है। आपको 7:3 की रेशो कर रखनी है। 7:3 मतलब आपके इनिशियल स्टेज पे 70% आपको do follow backlink बनाने हैं, क्योंकि 70% बनाने के बाद आपका DAPA मतलब आपका अथॉरिटी स्कोर कुछ हद तक बढ़ जाएगा, राइट। जब आपका स्कोर 80 प्लस या 80 के अराउंड हो जाएगा फिर आप नो फॉलो पे फोकस कर सकते हो फॉर अवेयरनेस। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ अमेजॉन की, कोरा की, फ्लिपकार्ट की, इन सब वेबसाइट्स का कुछ ना कुछ DAPA होगा। अब सर कैसे करना है एक बार उस प्रोसीजर को समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको बैकलिंक्स बनाना सिखा रहा हूँ, किस पे, एक पर्टिकुलर वेबसाइट पे जो कि बैकलिंक सबमिशन साइट है और वो है Quora.com। ठीक है जी, ध्यान से देखना मैं Quora.com पर करने क्या वाला हूँ। अब एक चीज़, एक टूल जिसको हम यूज़ करने वाले हैं, उस टूल का नाम है, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल जो हमारे को हेल्प करेगा किस चीज़ के लिए, टू चेक DAPA कि इस पर्टिकुलर वेबसाइट का DAPA क्या है, क्या ये मेरे लिए सही वेबसाइट है कि नहीं, कि मैं लिंक छोड़ रहा हूँ फ़ायदा ना हो मुझे। तो वो टूल है Ahrefs backlink checker.
Ahref backlink checker. तो इसको मैं फटाफट से आपको प्लेस करके दिखा देता हूँ। हम क्या करते हैं, फटाफट से मानकर चलते हैं। मेरे पास ये मेरा कोरा का अकाउंट है एंड मेरी जो वेबसाइट है वो रंगरेज the origin है। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ। कॉपी करना है सिर्फ लिंक, वेबसाइट ओपन हो या ना हो हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अभी हम ऑफ पेज कर रहे हैं, मतलब हमें वेबसाइट के अंदर कुछ नहीं करना है, लेकिन वेबसाइट के लिए करना है, इस चीज़ को नहीं भूलना। फटाफट से आप कोरा अकाउंट पर आओगे, होम पेज पर आए, आपको यहाँ पर मैं दो चीज़ें बताने वाला हूँ कैसे आपको अपना पर्टिकुलर बैकलिंक क्रिएट करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है आपके नीश रिलेटेड क्वेश्चंस को। सर वो कैसे पता चलेंगे? फॉर एग्जांपल मेरी इंडस्ट्री है क्लोथिंग की, राइट। तो मैंने लिखा which is the best online website to buy clothes, ठीक है। तो which is the best online website to buy clothes from Delhi, मैंने इस पर क्लिक करा। ये क्वेश्चन ऑलरेडी बना हुआ है, मैंने नॉर्मली टाइप करा और इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस आपको राइट हैंड साइड में दिख रहे हैं, लोग क्या क्या सर्च करते हैं। अब इस क्वेश्चन पे मैंने देखा कि पर्टिकुलर क्वेश्चन पोस्टेड है और इस पर कोई ना कोई पर्टिकुलर पर्सन आंसर कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर एग्नेस सचरे ने आंसर करा है, नीचे आप आओगे आदित्य गुप्ता ने आंसर करा है, फोटोज़ डाली हुई है, राइट। उसके बाद अमेजोन के लिए किसी ने फोटो डाली हुई है, क्यूरियस माइंड ने डाली हुई है, मुस्कान गर्ग ने डाली हुई है। तो डिफरेंट डिफरेंट लोग इस पर आंसर कर रहे हैं। सब लोग आंसर कर रहे हैं, आंसर कोई आंसर के मकसद से आंसर नहीं कर रहा है, सब लोग बैकलिंक बनाने में लगे हुए हैं। आपको क्या करना है, सिंपली आंसर पे क्लिक करना है और आपको भी इस पर्टिकुलर आंसर पे, क्वेश्चन पे आंसर करना है। तो हम आंसर क्या करेंगे, फटाफट से हम जाएंगे चैट जीपीटी पे एंड चैट जीपीटी में हम लोग जैसे हमारी जो वेबसाइट है उसके लिए आंसर लिखवाएंगे। तो ये क्वेश्चन मैं फटाफट से कॉपी कर लेता हूँ, which is the best online website to buy clothes from Delhi. इसको मैं डायरेक्टली कॉपी करता हूँ एंड कॉपी करने के बाद चैट जीपीटी में पेस्ट करता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिख दिया generate answer for above question, ठीक है, stating best store to shop online for clothes is, आप अपनी वेबसाइट का जो लिंक है वो यहाँ पर दे दोगे, राइट। सॉरी मैंने यहाँ पर क्वेश्चन ही कॉपी कर दिया, let me just bring my URL, इसको कॉपी किया, रंगरेज the origin. अच्छा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, URL copy नहीं करना, अपने ब्रांड का नेम कॉपी करना है। तो मैंने रंगरेज the origin में से HTTPS हटा दिया एंड सिर्फ इस ब्रांड की बात करी, राइट। तो आप कैप्स लॉक में भी कर सकते हो, रंगरेज the origin, ठीक है। मैंने बोल दिया कि भैया एक आंसर लिखो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ इस बात बारे में बात करना है कि अगर इस पर्टिकुलर आर्टिकल को हम लिख रहे हैं तो उसमें सबसे बेस्ट ब्रांड कौन सा है, रंगरेज the origin. हम अपने ब्रांड की तारीफ करेंगे क्योंकि हम अपने ब्रांड के लिए Off Page SEO कर रहे हैं। तो यहाँ पर फटाफट से मेरे को एक आंसर लिख कर दे देगा।
हो सकता है वर्ड लिमिट बहुत ज़्यादा बड़ी हो, लेकिन हमें क्वेश्चन एंड आंसर्स में वर्ड लिमिट 300 से 600 के बीच में रखनी है, not more than 600। तो ये बड़ा भी लिख सकता है, लेकिन मेरा गेम मोटिव ये नहीं है कि हमारे पास बड़ा है। यहाँ पर आप देखो इसने एक पर्टिकुलर आंसर लिख दिया, तो इसको मैंने कॉपी करा एंड कॉपी करने के बाद मैं कोरा पर गया एंड यहाँ पर मैंने अपना आंसर पेस्ट करा। अब आंसर तो पेस्ट कर दिया, आंसर पेस्ट करने के बाद आपको अगर कुछ स्पेलिंग करेक्शंस बोले with the help of Grammarly आप ठीक कर सकते हो। हमारा ब्रांड का नाम कहाँ पर दिख रहा है हमें, रंगरेज the origin, ये रहा। आपको अपने ब्रांड को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको ये AA पे ऑप्शन दिखेगा, क्लिक करो एंड यहाँ पर लिंक ऑप्शन आएगा। लिंक पे क्लिक करोगे, यहाँ पर वो बोल रहा है URL डाल दो, तो मैं क्या करूँगा, URL डाल दूंगा। URL क्या है मेरा, रंगरेज the origin. तो फटाफट से मैं वेबसाइट पर गया, कॉपी किया एंड यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। ऐड पे क्लिक करा, ऐड पे क्लिक करते आप चेकआउट कर सकते हो, ये ब्लू कलर में हो जाएगा, मतलब हमने बैकलिंक लगा दिया, राइट। जैसे हम इस आंसर को पढ़ रहे हैं ऐसे बहुत लोग भी इस आंसर को पढ़ेंगे। क्वेश्चन आता है कि सर हम कोरा पर बना तो रहे हैं, लेकिन आपने ये तो बताया नहीं कि कोरा का स्कोर कितना है और कोरा do follow या नो फॉलो, राइट। पहले मैंने आपको बताया कि हमें करना क्या है। काम हमारा यही है कि हमें आर्टिकल लिखना है, क्वेश्चन आंसर लिखना है। अब कुछ वेबसाइट्स कहेंगे कि भैया मेरे अंदर लिंक छोड़ना है तो क्वेश्चन पे आंसर करो और लिंक छोड़ दो। कुछ वेबसाइट्स कहेंगे मेरे अंदर आंसर करना है तो आर्टिकल लिखो। कुछ वेबसाइट्स कहेंगी मेरे अंदर अगर आंसर लिखना है तो कुछ इमेज सबमिट करनी पड़ेगी। कुछ वेबसाइट्स कहेंगी मेरे अंदर आर्टिकल लिखना है तो कुछ PDF share करो। एट लास्ट हमारा गोल ना PDF है, ना क्वेश्चन आंसर है, ना आर्टिकल है। जो भी चीज़ें हम लिख रहे हैं वो अपने ब्रांड के लिए लिख रहे हैं और उसके अंदर हमें लिखते हुए हमारे पर्टिकुलर लिंक को मेंशन करना है, जो कि हमारा क्या है, बैकलिंक जो हमने क्रिएट करा। अब आते हैं क्वेश्चन पे कि how to check जिस पर्टिकुलर बैकलिंक सबमिशन साइट पर हम हमारा लिंक छोड़ रहे हैं वो do follow है, नो फॉलो है और उसका अथॉरिटी स्कोर क्या है। उससे पहले हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, हमें बनानी होती है एक पर्टिकुलर रिपोर्ट कि हम इतना काम कर रहे हैं उस काम का फ़ायदा क्या हो रहा है, राइट। यहाँ पर हमारे पास एक रिपोर्ट जनरेट होती है जो मैं आपको एक्सेल में क्रिएट कर कर दिखाऊंगा, जो आपको भी क्रिएट करनी होगी, जो कि आपका टास्क रहेगा। यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं आपसे बात कर रहा हूँ बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट की। तो फॉर एग्जांपल मैंने बैकलिंक क्रिएट करे हैं तो बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट होनी चाहिए मेरे पास। बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट मैं यहाँ पर क्विकली आपको बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट ओपन कर कर दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं अपने डाउनलोड्स में गया एंड मैंने यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ मैं backlink submission report, I guess let me just search it here. Backlink sheet of SEO data है ये, बैकलिंक रिपोर्ट चाहिए मुझे, रिपोर्ट जस्ट अ सेकेंड। जैसे आप देख सकते हो मैंने बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट खोल दिया, उसमें कुछ हेडिंग्स बनाई है। बैकलिंक सबमिशन साइट कौन सी है, उस पर्टिकुलर साइट का स्कोर क्या है, मतलब DAPA क्या है, वो पर्टिकुलर साइट किस, उसका URL क्या है कि जिस साइट पर हम अपना बैकलिंक छोड़ रहे हैं, किस पर्टिकुलर साइट का बैकलिंक छोड़ रहे हैं वो हमारी साइट हो गया हमेशा। एंड उसका बैकलिंक मतलब सबमिट करने के बाद हमें एक और न्यू URL मिलता है, उसका पर्टिकुलर URL हम यहाँ पर छोड़ेंगे। मैं आपको कर कर दिखा रहा हूँ, प्लीज़ चेकआउट करना। हेडिंग्स हम बिल्कुल सेम बनाएंगे। बैकलिंक सबमिशन साइट, सबसे पहली बैकलिंक सबमिशन साइट हमारी कौन सी है जो हम बना रहे हैं, उसका नाम डालेंगे कोरा, ठीक है। सिर्फ नाम लिखना है यहाँ पर, DAP अभी हमें नहीं पता, ठीक है। सोर्स URL क्या होगा, आप कोरा का URL copy करोगे, that will be https://quora.com। ये आपका हमेशा एज पर the site रहेगा। टारगेट URL क्या होगा हमारा, टारगेट URL हमारी वेबसाइट ही होगी जो कि हमारी HTTPS है। HTTPS आप टाइप करने से अच्छा इसको फटाफट से क्विकली में आप कॉपी कर लो ताकि आपको क्लियर हो जाए चीज़ें। मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ कि मैंने ओपन करा हुआ है, Rangrez the origin, control alt control C से कॉपी किया और अपने यहाँ पर टारगेट URL। अच्छा सर, टारगेट URL हमेशा सेम रहेगा? बिल्कुल सेम रहेगा, क्योंकि आप Off-Page SEO किसके लिए कर रहे हो, अपने ब्रांड के लिए कर रहे हो, तो ये तो आप डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर सकते हो, ये बदलता रहेगा, राइट। बैकलिंक URL क्या होता है और DAPA क्या होता है, ये हमें ध्यान रखना है, राइट। तो सबसे पहले DAPA check करते हैं। कैसे चेक करेंगे DAPA? हम हमारी वेबसाइट किस पर्टिकुलर वेबसाइट पर सबमिट कर रहे हैं, वो है quora.com। तो हम क्या करेंगे, हम गूगल पर जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे बैकलिंक चेकर। क्या लिखेंगे? Backlink checker. तो आपको बाय डिफॉल्ट टॉप में, मैं दोबारा से बता रहा हूँ, बाय डिफॉल्ट टॉप में आपको एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है backlink checker by Ahrefs, right. तो आपको इसको ही ओपन करना है, इसको ओपन करना है, फटाफट से हम इसको ओपन कर लेते हैं। बैकलिंक फ्री चेकर को ओपन करा, वो कह रहा है जी मेरे को एक URL दे दो, मतलब कि किसका URL दोगे, बैकलिंक सबमिशन साइट का। वो क्या है हमारी कोरा। तो quora.com पर जाओ, कंट्रोल ऑल कंट्रोल सी से कॉपी करो, कॉपी करने के बाद इस पर पेस्ट कर दो। ये आपको इसकी एक रिपोर्ट निकाल कर देगा, चेक बैकलिंक, मतलब इस बैकलिंक को चेक करो, इसका स्कोर क्या है और ये do follow है या फिर नो फॉलो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो वेबसाइट है उसका डोमेन रेटिंग अथॉरिटी स्कोर क्या है, 91 है आउट ऑफ 100, हमसे तो बहुत अच्छी है, राइट। अब क्वेश्चन आता है कि do follow है या नो फॉलो है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर 67 मिलियन लोग ने अपना बैकलिंक छोड़ रखा है। हम सबको ये पर्टिकुलर वेबसाइट लगती है question and answer which is necessary. ये क्वेश्चन एंड आंसर प्लेटफॉर्म भी है, लोगों की हेल्प भी हो जाती है इससे, क्योंकि यहाँ पर मशीन आंसर्स नहीं है, यहाँ पर एक रियल ह्यूमन बीइंग आंसर दे रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं डिजिटल मार्केटर्स इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं क्योंकि इस वेबसाइट पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, लोग आएंगे, तो ये कहीं ना कहीं do follow website है जो हमारे को शो कर रही है। अब यहाँ से मेरे को 91 इसकी रेटिंग स्कोर मिल गया और ये do follow है नो फॉलो ये भी मुझे पता चल चुका है। मैं फटाफट से क्या करूँगा, यहाँ पर इसका DAPA लिख दूंगा 91, राइट। और मेरे पास यहाँ पर एक चीज़ और रखनी है आपको, राइट एंड क्लिक करके आप इंसर्ट कॉलम कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक न्यू कॉलम ऐड कर देता हूँ, इंसर्ट। यहाँ पर आप टाइप ऑफ बैकलिंक ज़रूर लिखिए, DAPA तो आपने लिख दिया, यहाँ पर आपको टाइप ऑफ बैकलिंक पता होना चाहिए कि आप कौन सा बैकलिंक बना रहे हो। तो हमारा कोरा जो है वो क्या है, do follow, तो आपको do follow लिखना है, and DAPA 91 score, source URL, target URL, ये हमें क्लियर है। अब बैकलिंक URL क्या होगा? अब आप मेरी बात देखो, जैसे ही मैं इसको सबमिट करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं इस पर आंसर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा Digital Marketing है तो मैं इस पर सबमिट नहीं कर कर दिखा सकता आपको, बट ये हम जब सबमिट करेंगे तो पोस्ट हो जाएगा आंसर। पोस्ट होने के बाद होगा क्या, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने अभी इसको हटा दिया एंड आप जब पोस्ट करोगे तो आपका पोस्टेड आंसर आपको कहाँ मिलेगा, आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। अपनी प्रोफाइल पे आप क्लिक करोगे तो आपने जितने टोटल आंसर्स करे ना आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे 30 आंसर्स, राइट। 30 आंसर्स आपको यहाँ पे शो होंगे। आप जब पोस्ट कर लोगे, पोस्ट करने के बाद आपको आपका रिसेंट आंसर यहाँ पे दिखेगा। जितने भी आंसर्स आप करोगे, जो सा भी आंसर आपने किया था उसके नीचे 3 डॉट्स का ऑप्शन आएगा, क्लिक करोगे कॉपी लिंक ऑप्शन आएगा। मतलब कि ये जो लिंक मैंने कॉपी करा इसको कोई भी ओपन करेगा तो सीधा कहाँ पहुँच जाएगा, मेरे पर्टिकुलर आंसर पे जहाँ मैंने आंसर लिखा था। एंड मैंने मेंशन करा हुआ है अगर बैकलिंक बीच में, तो यहाँ पर मेरा बैकलिंक जरूर बना हुआ आएगा। ज़रूरी नहीं है हर एक आंसर में आप बैकलिंक क्रिएट करो, क्योंकि कोरा जो है वो ORM platform भी है, that is online reputation management, कि आपकी जो प्रेजेंस है मार्केट में ऑनलाइन आपकी जो बातें हो रही हैं वो भी कोरा के थ्रू ही चलती हैं, which is different module, but Quora दोनों तरीके से यूज़ किया जाता है। मेजरली अगर मैं बात करूँ 4.7 मिलियन बैकलिंक्स इस वेबसाइट पर बनी हुई है, तो दुनिया इसको बैकलिंक के लिए यूज़ कर रही है। हम क्या करेंगे, इस URL को कॉपी कर कर बैकलिंक URL में पेस्ट कर देंगे। तो हमें एक चीज़ समझ में आ गई, हमने कोरा पे एक particular question and answer submit करा, उस क्वेश्चन एंड आंसर को सबमिट करते हुए हमने अपना लिंक सबमिट करा। हालांकि मैंने अभी वेबसाइट में इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने आपको ये नहीं कर कर दिखाया because मेरा नीश जो है वो डिफरेंट है, Digital Marketing है, और रंगरेज the original जो वेबसाइट है वो एक क्लोथिंग वेबसाइट है। तो आप लोग अपने अपने स्पेसिफिक नीश के हिसाब से पर्टिकुलरली बैकलिंक क्रिएट करोगे। अब मैंने आपको कोरा का करके दिखाया है, आपको कोरा की तरह ही कोरा के 3-6 आर्टिकल्स आपको लिखने हैं, मतलब 6 क्वेश्चन एंड आंसर्स पे आपको परफॉर्म करना है एंड 6 क्वेश्चन एंड आंसर्स पे अपना लिंक छोड़ना है, राइट। बाकी सब कुछ सेम रहेगा, सिर्फ क्या बदलता रहेगा आपका बैकलिंक URL, क्योंकि हर एक आंसर को करने के बाद आपको एक यूनिक क्वेश्चन आंसर मिलेगा। सर क्या हम ऐसे ही सारे बना देंगे? नहीं, सिर्फ और सिर्फ जिन वेबसाइट्स में हम प्रैक्टिस कर रहे हैं फॉर the initial stage, हम कोरा, पिंटरेस्ट और मीडियम। अब चलते हैं मीडियम पे, जो कि क्या है, आर्टिकल सबमिशन साइट। मैं तीनों आपको बताने वाला हूँ, उसके बाद आपका टास्क होगा इसको कंप्लीट करना। फटाफट से चलते हैं medium.com पर। medium.com को ओपन करते हैं। कोरा हमारी question and answer backlink submission site है। medium.com क्या है, ये हमारी आर्टिकल सबमिशन साइट है। ये कहते हैं ठीक है भैया तुम्हें मेरे में बैकलिंक छोड़ना है, बिल्कुल छोड़ो, लेकिन एक आर्टिकल लिख दो। अब आर्टिकल आप किस पे लिखोगे, अपने नीश से रिलेटेड ही लिखोगे। मेरी वेबसाइट क्लोथिंग पे है, मैं इस पर आपको पूरा कंप्लीट सबमिशन करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पर आपको अकाउंट क्रिएट करना है। देखो अकाउंट क्रिएट करना is not a difficult task, सब लोग साइन अप कर कर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। आप गूगल से साइन इन हो, अपनी पर्टिकुलर जीमेल आईडी जो मैंने अपनी यूज़ कर रखी है, आप अपने यूज़ कर कर इसको साइन इन कर सकते हो। फिर आपको राइट हैंड साइड टॉप में आपको राइट का ऑप्शन दिखेगा, राइट पर गए। अब हमारे पास चैट जीपीटी है जो कि हमारे को हेल्प करेगा। तो आप सिंपली क्या करो, इसी से पूछ लो, please generate suggest me some SEO friendly topics रिलेटेड टू, जैसे हमने लास्ट प्रीवियसली किया था, related to ethnic fashion and clothing. हमारी इंडस्ट्री हमें नहीं भूलनी है, हमें नीश स्पेसिफिक रहना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो एथनिक फैशन एंड क्लोथिंग मैंने यहाँ पर लिख दिया, तो मुझे कुछ सच टॉपिक सजेस्ट करेगा ये। यहाँ पर इसने बोल दिया the rise of ethical sustainable. मुझे मतलब नहीं है, मेरा गेम क्या है, बैकलिंक बनाना, मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है इस पर रिसर्च करने में। मुझे फटाफट से क्या करना है, for example how to style ethnic fashion for different occasion, इस टॉपिक को लिया एंड मैंने आपको बोला था न्यू चैट पे क्लिक करो। ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट हो या ना हो it doesn't matter, क्योंकि अब हम बैकलिंक कर रहे हैं, हमारी वेबसाइट पे कुछ नहीं कर रहे हैं, हम बाहर कर रहे हैं, तो बाहर दूसरे की वेबसाइट है उस पर कुछ भी करो आपको दिक्कत नहीं आने वाली। आप सिंपली क्या करोगे, write an article on the topic, जो भी हमारा टॉपिक है मैंने उसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। बस इसके बाद आपने इसको सबमिट करा। हमें कंटेंट चाहिए, सिर्फ हम कंटेंट की वेट करेंगे। बैकलिंक्स बनाने बहुत ज़्यादा पड़ते हैं, इसलिए स्पीडली ये काम करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि आप एक ही आंसर पे अटके हो, उसी में स्पेलिंग मिस्टेक्स वगैरह चेक कर रहे हो। फटाफट से इसको बोलो, ये क्रिएट कर कर देगा आपको। इसने टॉपिक लिखा एंड स्टार्ट कर दिया इसने लिखना। फटाफट से इसको एक बार ये चेकआउट करते हैं एंड टाइम को वेट करते हैं, कैसे फटाफट से आंसर लिख देता है हमारे लिए। सो यहाँ पर हम देख सकते हैं कंप्लीट आर्टिकल हमारे सामने आ चुका है। फटाफट से मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद मैं जाऊँगा अपने medium.com पे, टेल your story में मैं अपना कंटेंट पेस्ट करूँगा। मैंने यहाँ कंटेंट को पेस्ट कर दिया है एंड यहाँ पर ऊपर टाइटल डालना है एंड टाइटल will be जो मैंने चूज़ किया था, that is how to style ethnic fashion for different occasions, आपने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब गेम आती है कि सर हमने पेस्ट तो कर दिया आर्टिकल, लेकिन यहाँ पर कुछ ग्रामेटिकल मिस्टेक्स आ रही हैं जो कि ग्रामरली बोल रहे हैं, because English में मांग टीका मांग वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, तो आपको इसको इग्नोर करना है। आप नीचे आओ सिंपली, यहाँ पर देखो क्या कोई ऐसा वर्ड है जिसपे आप लिंक बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है आपको रंगरेज the origin word मिले ही मिले। तो हमारे पास एक टिप एंड ट्रिक होती है, हम क्या कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल हमने कर दिया इसको कंप्लीट, तो यहाँ पर हम लिख दिया फॉर फर्दर डिटेल्स। याद रखना आर्टिकल के बीच में आप अपना लिंक नहीं छोड़ सकते हो। फॉर फर्दर डिटेल्स विजिट कर सकते हो आप, विजिट लिख दो और विजिट के बाद ये मैं एक बार इसको करेक्ट कर लेता हूँ, visit double colon Rangrez the origin. आप ब्रांड का नाम लिखोगे, कोई .com .com हमें यूज़ नहीं करना है आर्टिकल के टाइम पे। कई लोग क्या करते हैं डायरेक्टली यहाँ पे लिंक पेस्ट कर देते हैं, वो स्पैम में चला जाता है, medium.com उसको अपलोड ही नहीं होने देता है। तो रंगरेज the origin को इसको हम ठीक कर लेते हैं, रंगरेज the origin. मैंने इस ब्रांड को सिलेक्ट करा, अब इस पर मुझे लिंक लगाना है। जैसे ही सिलेक्ट करा आपको लिंक ऑप्शन दिख रहा होगा, ये रहा लिंक ऑप्शन, राइट क्लिक करा, लिंक कौन सा पेस्ट होगा मेरा, जो मेरी वेबसाइट का ओरिजिनल लिंक है, कॉपी कर लिया, दोबारा से एक बार सिलेक्ट कर लेते हैं, लिंक पे क्लिक करा, कंट्रोल we से प्लेस किया, एंटर मारा। आपको यहाँ पर एंटर मारने के बाद कैसे पता चल रहा है लिंक लग चुका है? अंडरलाइनिंग आ चुकी है। कोरा पर वो ब्लू हो गया था, यहाँ पर क्या आ चुकी है? अंडरलाइनिंग आ चुकी है, मतलब हमारा लिंक लग चुका है। हम फटाफट से इस पर्टिकुलर लिंक को क्या कर देंगे, पब्लिश कर देंगे। और पब्लिश करने के लिए हम क्या करेंगे, फटाफट से अब पब्लिश करेंगे। पब्लिश कर दिया मैंने। ये मुझसे पूछ रहा है कि अगर आपको कोई इमेज यूज़ करनी है अपनी, तो मैं इमेजेस भी यूज़ कर सकता हूँ। It's up to you, free pic से आप इमेज उठा सकते हो, टॉपिक लिख सकते हो आप। फॉर एग्जांपल वही जो आपका टॉपिक है एक्चुअली में, तो मैंने बोल दिया है एथनिक क्लोथिंग, जो मेरा मेन टॉपिक है। यहाँ पर मैंने एथनिक क्लोथिंग चूज़ कर लिया और पब्लिश कर दिया। पब्लिश करने के बाद होगा क्या, मेरा जो आंसर है वो पर्टिकुलरली पब्लिश हो चुका होगा। जैसे यहाँ पर दिख रहा है ये पब्लिश हो चुका है। किसने पब्लिश करा? अनुराग अरोड़ा ने 2 minutes ago, how to style ethnic fashion for different occasions. And यहाँ पर मैं चेकआउट कर सकता हूँ कि मेरा जो मैंने बैकलिंक क्रिएट किया था क्या वो विजिबल है। हाँ जी बिल्कुल विजिबल है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद क्या मैं एक्चुअली में रंगरेज की वेबसाइट पर जा रहा हूँ, मैंने बिल्कुल सही बैकलिंक क्रिएट करा है, राइट। अब इस पर्टिकुलर बैकलिंक सबमिशन साइट की रिपोर्ट तो मुझे बनानी पड़ेगी। हम जिसके लिए भी काम कर रहे हैं वो पूछेगा ना कि कहाँ का आपने बैकलिंक बनाया। तो सिंपली मेरे साथ आप लिखेंगे फटाफट से। मैं यहाँ पर 6 का गैप छोड़ रहा हूँ, हम 6 आंसर्स तो कोरा पे करेंगे। Then अब मीडियम पे आते हैं। मीडियम क्या है, एक आर्टिकल सबमिशन साइट है। कैसे पता चला? क्योंकि ये कह रही है मेरी वेबसाइट पर आर्टिकल लिखो तभी मैं लिंक देने दूंगी। मीडियम को गया, मीडियम do follow है नो फॉलो है, we have to check. कैसे चेक करेंगे? जैसे उसको चेक किया था। फिर बैकलिंक चेकर्स पर जाएंगे, आप इसको क्रॉस कर दो, बैक आ जाओ, close it down, remove this Quora.com, open Medium in new tab, double click, copy करा एंड इसको पेस्ट करा एंड यहाँ पर चेक बैकलिंक पे क्लिक करा। It will take time, this is the free tool to check out. And यहाँ पर मुझे कुछ इसका भी DAPA score दिखेगा, it is 94 and do follow and no follow यहाँ आपको दिख रहा है। सिंपली हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, स्पीडली क्या करना है, फटाफट से इसको बता देना है ये भी क्या है, do follow. हमारा मेजर फोकस लर्निंग में, ट्यूटोरियल्स में do follow पर ही रहेगा, क्योंकि नो फॉलो की गेम तब स्टार्ट होती है जब आप do follow से अपनी वेबसाइट का स्कोर 80 ले जाते हो, और अभी हम 1 पर हैं, राइट। तो ऐसा नहीं है कि 25 बनाए 50 बनाए तो स्कोर बढ़ जाएगा, ये लाखों की गेम है जो धीरे धीरे बढ़ती है, तभी कहते हैं SEO करने में टाइम लगता है। मेन गेम ऑफ पेज की है, ऑफ पेज एक बार करने के बाद ख़त्म हो जाता है, ऑन पेज एक बार करने के बाद ख़त्म हो जाता है, लेकिन off page throughout the life चलता रहता है। इसी को कहते हैं SEO practice, backlink creation, right. तो यहाँ पर हम इसका स्कोर जो है वो मेंशन करेंगे 94 एंड आपको पता ही है इसके बाद हमें क्या करना है, फटाफट से इसका URL डालना है, that is medium.com। मैंने यहाँ पर प्लेस कर दिया एंड इधर मेरे पास क्या रहेगा, ऑब्वियसली इसी को कॉपी करूँगा मैं, क्योंकि मेरा टारगेट URL का है। एटलस मुझे क्लिक करवा कर लेकर कहाँ जाना है, वो मेरा टारगेट URL होगा, वो रंगरेज the origin ही रहेगा। एंड then आएगा मेरा बैकलिंक URL, वो मैं कहाँ से उठाऊंगा, इस पर्टिकुलर साइट पर आप देख सकते हो पब्लिश हो चुका है मेरा URL, right. ये मेरा आंसर है। तो यहाँ पर 3 डॉट्स मिलेंगे, यहाँ पर हमारे को एक ऑप्शन दिख रहा है, कॉपी URL का नहीं दिख रहा, आपको शेयर का ऑप्शन दिखेगा, कॉपी लिंक। हमें ढूंढना है खुद, प्रैक्टिस से आती है सब चीज़ें। मैं आपको बता रहा हूँ इन दोनों पे, ऐसे ही आप इन दोनों पे भी करोगे, तीसरा भी बताऊंगा पिंटरेस्ट, ताकि आपको क्लियर हो जाए चीज़ें। कॉपी किया लिंक, लिंक को कॉपी करने के बाद फटाफट से अपने एक्सेल रिपोर्ट में यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है। ये 5 मैंने आपके लिए छोड़े हैं, ऐसे ही मीडियम के भी 5 करेंगे, ऐसे ही हम पिंटरेस्ट के भी करेंगे। और पिंटरेस्ट का सबसे आसान है, फॉर एग्जांपल मैंने मीडियम के कर लिए 10, तो यहाँ से मैं पिंटरेस्ट का भी एक आपको कर कर दिखा रहा हूँ। सर पिंटरेस्ट क्या है? पिंटरेस्ट कहता है भैया मुझे फ़ोटो दे दो, फोटो के बारे में बता दो, और उस फोटो पे जब कोई क्लिक करे तो कहाँ ले जाना है वो भी बता दो। तो हमें क्या करना है, क्लिक करवा कर अपनी वेबसाइट पर ही ले जाना है। लेकिन पिंटरेस्ट do follow या नो फॉलो ये भी हमें चेक करना पड़ेगा। सिंपली आप क्या करोगे, अनडाउन पिंटरेस्ट आपने खोल दिया, in.pinterest खोलना है, इसका मतलब हमें india.pinterest.com खोलना है। कई लोग नॉर्मली पिंटरेस्ट खोल लेते हैं, वो USA server खुल जाता है। यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएट होना चाहिए, मेरा ऑलरेडी क्रिएटेड है। आप इस पर क्लिक करोगे your profile, आपको यहाँ पर पेज दिख जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल एक ब्रांड है fusiaheels.com, मैंने उसके लिए बनाया था। क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको एक इमेज दिख रही होगी, राइट। ये एक हील्स की इमेज है, इसको ओपन करा मैंने, उसकी वेबसाइट है fusiaheels.com। मैंने फोटो डाली जो कि हील्स से रिलेटेड है, मतलब कि नीश स्पेसिफिक फोटोग्राफ है। एंड फ्यूजिया हील्स पे जब कोई क्लिक कर रहा है तो वो उसकी वेबसाइट पर हम लोग रीडायरेक्ट भी हो रहे हैं। यही हमारा मेन गोल है, बैकलिंक को सबमिट करना। सर इसमें छोड़ेंगे कैसे लिंक? क्रिएट पे क्लिक करो, ये आपसे पूछेगा कि आपको क्या करना है, अपनी फोटो डालनी है। देखो ना ये इमेज मांग रहा है, ना ये आपसे आर्टिकल मांग रहा है, ना ये आपसे सॉरी ना ये आपसे क्वेश्चन एंड आंसर मांग रहा है, ना ये आर्टिकल मांग रहा है। ये क्या मांग रहा है? इमेज। क्योंकि इसका नेचर क्या है, ये एक इमेज सबमिशन बैकलिंक साइट है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और रंगरेज the origin की कोई भी फोटोग्राफ मैं फटाफट से इसकी वेबसाइट से उठा लूँगा। ज़रूरी नहीं है वेबसाइट से हो, it should be related to my particular niche. तो मैं यहाँ से नीचे थोड़ा सा ड्रैग डाउन चलता हूँ एंड मैंने ये वाली फ़ोटो उठाई, इसको न्यू टैब पे ले गया मैं, तो मेरे पास ये फ़ोटो ओपन हो गई। राइट क्लिक करके मैंने सेव इमेज कर ली एंड इसको मैंने लिख दिया रंगरेज। याद रखना जब आप इमेज सबमिशन में जा रहे हो तो आपको स्पेलिंग्स अपने ब्रांड की बिल्कुल सही लिखनी है। Rangrez the origin, right. And मैंने इसको सेव कर दिया, सेव हो गया। आ गए पिंटरेस्ट पे, ड्रैग करी फाइल को, ड्रॉप किया। We are making changes to the pin tools, review and publish your draft, okay करो इसको। अब वो कह रहा है एक टाइटल दे दो, एक डिस्क्रिप्शन दे दो और लिंक दे दो, ऐड अ लिंक। तो आप समझ चुके होंगे हमें टाइटल देना है। फॉर एग्जांपल ये क्या है, एथनिक वेयर ड्रेसेस है, एथनिक वेयर ड्रेसेस, ठीक है। डिस्क्रिप्शन आपको हल्का सा डिटेल में देना है, मतलब थोड़ा बहुत आपको बताना पड़ेगा, ज़रूरी नहीं है, आप इसको नॉर्मली बोल सकते हो complete portrait of ethnic Wedding collection. It's up to you, आपको छोड़ना नहीं है, राइट। नीचे आओगे आप, आपको इसको नन ही रहने देना है। ऐड अ लिंक, यहाँ पर लिंक इसका छूटेगा रंगरेज the origin का, तो यहाँ पर फटाफट से मैं जाऊँगा, कंट्रोल ऑल कंट्रोल सी से कॉपी किया एंड पिंटरेस्ट में इसको पेस्ट करा। चूज अ बोर्ड, हाँ बोर्ड क्रिएट करने में बहुत दिक्कत आती है। एक बोर्ड आपको सबसे पहले अपने ब्रांड के लिए क्रिएट करना पड़ेगा। अपने कैटेगरी को क्लिक किया तो मेरी कैटेगरी क्या है, क्लोथिंग या फैशन, आप यहाँ लिख दोगे एंड इसको क्रिएट कर दोगे। क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जब भी आप अपनी इमेज सबमिट करोगे क्लोथिंग एंड फैशन को ही चूज करना है। नीचे आओगे, टारगेटेड टैग टॉपिक्स आपको लिखने हो आप लिख सकते हो। सिंपली आप यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करोगे। Warming up the pin machine, ये बोल रहा है मैं आपकी पर्टिकुलर जो फोटो है वो अपलोड कर रहा हूँ। इसमें पिन बोला जाता है अपलोडेशन को, तो हम इसको अपलोड करेंगे। मेरी अपलोड हो चुकी है। अब आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। कोई भी इस इमेज पे क्लिक करेगा तो रंगरेज the origin की तरफ ही पूछेगा, which is another backlink creation. Simply वही हमें सब कुछ सेम रखना है, DAPA check करना है जैसे मैंने एक्सेल शीट में कर कर दिखाया। और फाइनल लास्ट में बैकलिंक URL की दिक्कत आती है, वो हमें कहाँ मिलेगा, 3 डॉट्स पे कहीं मिल रहा है, नहीं शेयर पे कहीं मिल रहा है, बिल्कुल मिलेगा कॉपी लिंक। एंड आप लास्ट में बिल्कुल ये वाला जो लिंक है जो मिलता नहीं है लोगों को, पेस्ट कर दोगे। इससे क्या होगा, कोई भी ओपन करेगा तो उसको दिख जाएगा कि आपने बैकलिंक सही में बनाया है या फिर आपने हवाबाजी करी है। क्लियर है? तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। Do follow है नो फॉलो है, जैसे मैंने रिसेंटली चेकआउट कर कर दिखाया, बिल्कुल वैसे ही आपको कंप्लीटली चेकआउट करना है, राइट। इतना करने के बाद फिर हम देखेंगे आगे डायरेक्टरी सबमिशन साइट्स को, जो कि मेन गेम है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ना आर्टिकल सबमिट करना है, ना इमेज सबमिट करनी है, ना आपको कोई क्वेश्चन एंड आंसर सबमिट करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी वेबसाइट के लिंक सबमिट करने हैं। वो सिर्फ आपकी वेबसाइट किस चीज़ से रिलेटेड है, आपकी वेबसाइट किस पे है और आपकी वेबसाइट का लिंक। और उन वेबसाइट्स जो हम डायरेक्टरी सबमिशन की बात करते हैं, उन वेबसाइट्स का जो DAPA है वो 26, 30, 25, 35 होगा, लेकिन वो हमसे बेटर है, तो कहीं ना कहीं हम उन पर सबमिशन करेंगे ही करेंगे और अप्रूवल भी बहुत जल्दी मिल जाएगा। वो साइट्स हमारे को हमारे अपना लिंक रखने भी देंगे। हाँ, ये अथॉरिटी कोरा और मीडियम के पास ही है कि वो आपकी वेबसाइट का लिंक रखेंगे या नहीं रखेंगे। अगर आपने ज़रूरत से ज़्यादा एक ही आर्टिकल में 10 जगह पर अपना लिंक लगा रखा है तो आप स्पैमिंग कर रहे हो, तो वो आपके आर्टिकल को अप्रूव कर देंगे लेकिन कुछ टाइम बाद हटा देंगे। तो if you want कि आपका आर्टिकल हमेशा के लिए इस वेबसाइट पर रहे तो आपको आर्टिकल एक लिमिटेड डिस्क्रिप्शन में लिखना है कि एक आंसर में सिर्फ एक ही लिंक डालो, चाहे हेडर में डालो, चाहे फुटर में डालो, चाहे मिडल ऑफ the body में डालो, जो भी आप लिख रहे हो। I hope आपको क्लियर हो गया होगा हमें करना क्या है। एंड ये जो रिपोर्ट हम क्रिएट कर रहे हैं इसको बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट बोला जाता है, क्लाइंट को यही भेजी जाती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कुछ स्टूडेंट्स के पर्टिकुलर बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट्स जो उन्होंने क्रिएट कर रखी है, ताकि आपको आइडिया लगे कि हमें करना क्या है। मैं फटाफट से यहाँ पर अपनी ड्राइव ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको समझा सकूँ कि एक्चुअली हमारा टास्क क्या रहने वाला है। क्लिक किया इस पर, मैंने स्विच कर लिया अपनी प्रोफाइल एंड मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया इसको। Let me just open my drive.
यहाँ पर मैं आपको एक particular already created backlink submission site दिखाने वाला हूँ। वेबसाइट डिज़ाइनिंग, सॉरी, हम एक बैच में चलते हैं, WD for example 129, and यहाँ पर मैंने फॉर एग्जांपल किसी का खोल लिया, हर्षिता अरोड़ा का एक फोल्डर खोल लिया। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे को जाना है SEO में, SEO on page. यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च है, I guess पीछे था बैकलिंक ऑप्शन, तो मैं बैकलिंक पे चलता हूँ फटाफट से। SEO task 5 that is backlinks create किया। एक एक्सेल शीट दिख रही होगी आपको सामने। यहाँ पर देखो इसने कितने सारे एक्सेल शीट पे बैकलिंक्स क्रिएट करे हैं। आप लोग भी क्रिएट कर लोगे, लेकिन आज का टास्क है पहले 3 पे प्रैक्टिस करनी है, that is Quora, medium.com and Pinterest. अब यहाँ पर आप देखो फॉर एग्जांपल इन्हें medium.com पर करें 6, medium.com लिखा बैकलिंक सबमिशन साइट, ये आपका सोर्स URL हो गया, टारगेट URL उसकी website kamalcollection.com, right. Do follow है, स्कोर क्या है 94 और बैकलिंक सबमिशन URL बिल्कुल वैसा ही है। तो ये एक्सेल शीट आपको रिपोर्ट करनी होती है, बनानी होती है बिल्कुल। आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। 6 मीडियम के करे हैं, उसके बाद आपके पास 6 पिंटरेस्ट के हैं, then 6 कोरा के हैं। पहले आपको इतना करना है, उसके बाद फिर आपको समझाऊंगा ये SEO खजाना के बैकलिंक सबमिशन जो इन्होंने बनाए हैं। हमें टोटल 100 प्लस बैकलिंक सबमिशन का असाइनमेंट करना है क्लास में। तो 18 तो आपके यही हो जाएंगे जो मैंने आज आपको कर कर दिखाए। मैंने एक एक कर कर दिखाया, आपको वो 6 6 करने हैं। हर बारी आंसर दूसरा होगा, हर बारी क्वेश्चन जिस पे आप आंसर कर रहे हो वो भी दूसरा होगा। इस चीज़ को आपको क्लियर रखना है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको बैकलिंक सबमिशन रिपोर्ट बनानी है, बिल्कुल जैसे मैंने आपको एक सैम्पल रिपोर्ट दिखाई है।